Desi Vibes With Shehnaaz Gill, कितना प्यारा लगता है ना सुनने में शहनाज का खुद का chatshow. ये कहीं ना कहीं शहनाज का ड्रीम भी रहा है जिसके बारे में उन्होंने बिग बॉस 13 में भी बात की थी। वो हमेशा से ही चाहती थी कि उनका एक chatshow हो और शहनाज अपना हर ड्रीम इस तरह से पूरा करती जा रही हैं अपनी मेहनत और काबिलियत के दम पर। और ये सब देखकर यार बहुत बहुत ज़्यादा प्राउड फील हो रहा है। शहनाज बस इसी तरह से अपने हर सपने को पूरा करती रहे, ये देखकर हम सब और भी ज़्यादा खुश होते जाएंगे। तो यहाँ पर शहनाज का ये एक chatshow आया है, लेकिन इसके First गेस्ट है Rajkummar Rao। तो आखिर क्यों चुना शहनाज ने Rajkummar Rao को अपने chatshow के लिए एज अ First गेस्ट? पूरी बात बताएंगे आपको अपने इस video में, तो video को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो भाई हर तरफ हर तरफ Shehnaaz के chatshow की चर्चा हो रही है। भाई शहनाज का खुद का chatshow आने जा रहा है, Desi Vibes With Shehnaaz Gill। नाम कितना ज़्यादा कूल लग रहा है ना, नाम से ही लग रहा है कि बहुत मज़ेदार ये Show होने वाला है। और ये chatshow भाई शहनाज का है तो बिल्कुल डिफरेंट अंदाज में हम सबके सामने आएगा, बहुत जल्द आएगा गाइस। इसकी सारी डिटेल्स धीरे धीरे सामने आती रहेगी जो कि हम हर पल आप तक पहुंचाएंगे। तो यहाँ पर First गेस्ट आ चुके हैं Rajkummar Rao। तो आखिर शहनाज ने Rajkummar Rao को ही क्यों चुना as a First guest? Guys Rajkummar Rao industry का बहुत बड़ा नाम है, उनकी एक्टिंग के भाई बहुत चर्चे होते हैं, बहुत सारी हिट मूवीज़ वो दे चुके हैं और आने वाली हैं उनके बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट। ऐसे में Rajkummar Rao इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम है। अगर एक्टिंग की बात की जाए और हिट मूवीज़ की बात की जाए तो उनका खुद का एक अलग ऑडियंस है जो इस तरह की मूवीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। और ऐसे में Rajkummar Rao हैं Shehnaaz के chatshow के First गेस्ट, तो अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है। और आप ये समझ सकते हैं गाइस, इतना बड़ा सितारा अगर शहनाज के chatshow पर आ रहा है तो शहनाज आज किस मकाम पर है। वो अपने आप में एक ब्रांड बन चुकी हैं, वो अपने आप में इंडस्ट्री की बहुत खास बन चुकी हैं, वो अपने आप में इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम बन चुकी है, इसीलिए इतने बड़े गेस्ट को शामिल किया गया है। और आने वाले टाइम में हमें कई स्टार्स शहनाज के इस chatshow पर नजर आएंगे। भाई shehnaazgill का जलवा है ये और shehnaazgill की सक्सेस है ये। शहनाज ने अपनी मेहनत से ये सब कमाया है, वो डिजर्व करती हैं ये सब। तो भाई इसी तरह से प्यार और रिस्पेक्ट शहनाज को मिलता रहे, हम तो बस यही चाहते हैं। और शहनाज ने खुद ही कहा है ना कि Rajkummar Rao उनके फेवरेट एक्टर हैं अगर एक्टिंग की बात की जाए तो। तो शहनाज के chatshow के लिए भाई आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, comment में आकर हमें ज़रूर बताइए। video को लाइक, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।